आज हम बात करेंगे अंग्रेजों के ज़माने के एक और इंटरेस्टिंग कानून के बारे में। जी हाँ, इंडियन टोल टैक्स एक्ट अठारह सौ इक्यावन, जो कि आज़ादी से काफ़ी साल पहले तैयार किया गया था और वो आज तक चल रहा है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर ये टोल टैक्स है क्या, इसे वसूल करने के लिए इस अधिनियम में कौन से प्रावधान दिए गए हैं, हर टोल प्लाजा पर पुलिस क्यों खड़ी रहती है, इस अधिनियम के लागू होने के टाइम पर किन व्यक्तियों को टोल टैक्स से छूट दी गई थी और टोल प्लाजा पर लिए जाने वाले टोल टैक्स का रेट हमें पहले कैसे पता चल सकता है। साथ ही हम यह भी जानेंगे कि इस अधिनियम में सजा के क्या प्रावधान किए गए थे। और इस वीडियो के अंत में इस विषय से संबंधित आपको एक विशेष सूचना देने वाला हूं, तो कहीं मत जाइए और इस वीडियो के अंत तक बने रहें। चलिए शुरू करते हैं। किसी भी अधिनियम का पहला सेक्शन उस अधिनियम की परिभाषा बयां करता है, लेकिन सबसे खास बात तो ये है कि इस अधिनियम के सेक्शन एक को अठारह सौ सत्तर में हटा दिया गया और टोल टैक्स की परिभाषा के नाम पर आज हम बस इतना ही जानते हैं कि टोल टैक्स बनाई हुई सड़कों की मरम्मत के लिए तथा उनकी लागत को एडजस्ट वसूल करने के लिए लिया जाता है। इस अधिनियम में टोल टैक्स वसूल करने के लिए कलेक्टरों को जिम्मेदारी दी गई है। इस अधिनियम में उन कलेक्टरों को शक्तियां प्रदान की गई हैं कि उस मार्ग से गुजरने वाले प्रत्येक टैक्सेबल वाहन पर टोल टैक्स वसूल किया जाए और यदि वो टोल टैक्स नहीं देता है तो उसकी गाड़ी अथवा वाहन को जब्त करके उसकी गाड़ी के पार्ट अथवा गाड़ी को सेल करके जितने भी टोल टैक्स की वैल्यू है उसको वसूल कर सकता है। जहां तक टोल टैक्स में छूट देने की बात है, जब ये एक्ट लागू हुआ उस दौरान टोल टैक्स से किसी को भी छूट नहीं दी गई थी, केवल पुलिस अधिकारियों को छूट दी गई थी, वो भी वे पुलिस अधिकारी जो ऑन ड्यूटी पर सरकारी वाहन का प्रयोग कर रहे हैं। जी हाँ, इसके अलावा किसी को भी टोल टैक्स से छूट की राहत नहीं दी गई थी। यहाँ तक कि आर्मी ऑफिशियल्स को भी टोल टैक्स की छूट नहीं थी, चाहे वे ऑन ड्यूटी हों अथवा ऑफ ड्यूटी। इसी को सुधार करने में इतने वर्ष लग गए कि अठारह सौ इक्यावन में लागू हुआ कानून उन्नीस सौ एक में अमेंड होता है, जहां पर आर्मी ऑफिशियल्स को भी टोल टैक्स से छूट देने का प्रावधान किया जाता है। और अब बात करते हैं कि आखिर हर टोल प्लाजा पर पुलिस क्यों खड़ी रहती है। दरअसल इस अधिनियम के तहत पुलिस अधिकारियों को बाउंड किया गया है कि वे टोल कलेक्टर की सहायता करेंगे और अपनी सभी शक्तियों का प्रयोग करते हुए वहां पर टोल की वसूली में उनका सहयोग करते रहेंगे। इसीलिए आपने देखा होगा कि हर टोल नाके पर पुलिस खड़ी रहती है और भरपूर सुरक्षा टोल कलेक्टर तथा उन्हें टोल वसूलने के लिए उन्हें सुविधा प्रदान की जाती है। इस अधिनियम में यह भी प्रावधान किया गया है कि हर टोल प्लाजा पर उस टोल में लगने वाले रेट का एक लिस्ट सूची तैयार होगी और उसे एक विशेष स्थान पर लगाया जाएगा, जहां से उसे देखने में आसानी रहे और वो इंग्लिश भाषा के साथ साथ उस जिले की स्थानीय भाषा में भी होना चाहिए। और अब बात करते हैं इस अधिनियम के तहत किए गए सजा के प्रावधानों के बारे में।
ऐसा प्रत्येक व्यक्ति केवल टोल अधिकारियों को छोड़कर यदि कोई कर वसूल करता है, टोल टैक्स वसूल करता है, तो उस पर कार्रवाई की जा सकती है और सजा के तौर पर उसे छः माह का कारावास अथवा दो सौ रुपये का जुर्माना लगाया जा सकता है। इसके अलावा वह प्रत्येक व्यक्ति जो निर्धारित टोल टैक्स से ज़्यादा मात्रा में टोल वसूल करता है अथवा इस अधिनियम के विरुद्ध कोई कार्रवाई करता है तो उसके खिलाफ भी इस अधिनियम के तहत छः माह का कारावास तथा दो सौ रुपये का जुर्माना अथवा दोनों से दंडित करने का प्रावधान किया गया है। दोस्तों, इतने पुराने कानून में उचित अमेंडमेंट आज तक नहीं किए गए हैं। टोल प्लाजा पर टैक्स देने के बावजूद भी घंटों लाइनों में लगे रहना पड़ता है और रिलीफ के नाम पर जनता को मिलता है केवल आश्वासन। लेकिन इन आश्वासनों से तो काम नहीं चलता है कि जनता टोल टैक्स भी दे और घंटों लाइनों में खड़ी भी रहे। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि इस अधिनियम में बदलाव हो और इसमें सुधार किया जाए तो इस वीडियो को शेयर करें। दोस्तों, टोल टैक्स को लेकर आपके मन में और भी बहुत सारे प्रश्न हो सकते हैं, जिनको लेकर हम एक अन्य वीडियो बनाएंगे जहां पर हम आपके कॉमन प्रश्नों के जवाब देने का प्रयास करेंगे, जिनमें से कुछ प्रश्न ये हो सकते हैं कि आखिर हर टोल प्लाजा पर रेट्स अलग अलग क्यों होते हैं, किसी भी टोल प्लाजा को कितने समय तक चालू रखा जा सकता है, प्राइवेट एम्बुलेंस के लिए क्या प्रावधान दिए गए हैं, ex serviceman, defence, army, media, R T I activist तथा केंद्र अथवा राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए टोल टैक्स पर छूट को लेकर कोई प्रावधान है भी या नहीं, उसके बारे में भी जानेंगे। इसके अलावा अगर आप कुछ और भी इस विषय में जानना चाहते हैं तो नीचे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ ही यह भी बताएं कि यह वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों, कानून से संबंधित ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें। आपका समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।